csk के फैन यही बोल रहे होंगे चेन्नई के 12 ओवर्स के बाद। हेलो दोस्तों, मैं अंकित, आपका दोस्त और होस्ट, आज की वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं Chennai Super King versus Sunrisers Hyderabad के मैच की। आज की मैच बैटल फॉर बॉटम की मैच थी। तो चलो देखते हैं इस मैच के Highlights and Review. Warner ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का डिसीजन लिया। हैदराबाद के टीम में नो चेंज, वहीं चेन्नई के टीम में विजय गायकवाड़ और हेजलवुड आउट, उनकी जगह रायडू, ठाकुर और ब्रावो टीम में। हैदराबाद की शुरुआत कुछ अच्छी नहीं थी। पहले ही ओवर में चहर ने ब्रेस्टो को आउट कर लिया जीरो पे। फिर आ गए मनीष पांडे। पांडे काफ़ी अच्छे टच में लग रहे थे। कुरन और चहर को बाउंड्रीज लगा दी। वहीं दूसरे एंड पे वार्नर काफ़ी शांति से खेल रहे थे। हैदराबाद ने छः ओवर में 38 रन बना लिए और अटैक में आए शार्दुल ठाकुर और आते ही पांडे को आउट कर लिया 29 पे। हैदराबाद 47 फॉर 2। अब क्रीज पे थे विलियमसन और वार्नर, और अगर हैदराबाद को बड़ा स्कोर खड़ा करना है तो इन दोनों में से किसी एक को बड़ी पारी खेलना ज़रूरी है। वार्नर शांति से खेल रहे थे, लेकिन फाइनली एक चौका लगा दिया पीयूष चावला को। ऐसे लग रहा था कि वार्नर बड़े शॉट्स खेलेंगे और ठाकुर को एक बड़ा शॉट खेल दिया, लेकिन डुप्लेसी ने काफ़ी बेहतरीन कैच पकड़ लिया बाउंड्री पे और वार्नर को आउट कर लिया। हैदराबाद के लिए एक बड़ा झटका, लेकिन और एक झटका लगना बाकी था। विलियमसन नेक्स्ट बॉल पे रन आउट हो गए। भाई सीरियसली, ये बंदा वर्ल्ड कप फाइनल हारने के बाद हंस रहा था, लेकिन इस बार उसके चेहरे पे पहली बार मैंने गुस्सा देखा।
तो मैं पूछ रहा हूं कि वो कुर्बानी देगा कौन?
अब क्रीज पे थे प्रियम और अभिषेक शर्मा। चेन्नई ने तीन चार काफ़ी अच्छे ओवर्स निकाल लिए, लेकिन इन दोनों ने विकेट नहीं दी और पार्टनरशिप बिल्डअप करना शुरू कर दिया। वही शर्मा अब ऑफेंसिव हो गए थे। शर्मा ने तीन बाउंड्रीज और एक सिक्स लगा दिया। वही प्रियम भी चौके और छक्के लगाना शुरू कर दिया। शर्मा को दो चांसेस मिले, जहां जडेजा ने पहला एक कैच छोड़ा और फिर अगले ही बॉल पे ठाकुर ने एक इजी कैच छोड़ दिया, लेकिन शर्मा को चहर ने आउट कर लिया 31 रन पे। काफ़ी अच्छा कैमियो खेला अभिषेक शर्मा ने। हैदराबाद 146 फॉर 5 इन 18 ओवर्स। यही प्रियांक ने अपनी 50 पूरी कर ली और हैदराबाद का स्कोर 165 पे तक लेके गए। काफ़ी अच्छा रेस्क्यू किया गार्ग और अभिषेक ने। लास्ट पाँच ओवर में 64 रन मार लिया हैदराबाद ने। चलो अब देखते हैं चेन्नई इस टारगेट का चेस कैसे करती है। इस बार चेन्नई की ओपनिंग जोड़ी अलग थी। डुप्लेसी आए वैटसन के साथ, लेकिन शुरुआत अच्छी नहीं। भुवी ने तीसरे ही ओवर में वैटसन को आउट कर लिया। चेन्नई सेवन फॉर वन। फिर आया रायडू और आते ही एक चौका लगा दिया, लेकिन वो भी जल्दी आउट हो गए।
डुप्लेसी ने बैक टू बैक दो चौके लगा तो दिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो भी आउट हो गए। काफ़ी क्लोज कॉल था उनके रनआउट का और थर्ड अंपायर को लगा कि वो आउट है, लेकिन काफ़ी ऑडियंस का मानना है कि वो नट आउट थे।
ये बिक गई है गवर्नमेंट।
फिर क्रीज पे आए केदार जाधव, लेकिन समाद ने अपने पहले ही ओवर में जाधव को भी आउट कर लिया। चेन्नई 42 फॉर 4 इन 8.2 ओवर्स। अब क्रीज पे थे धोनी और जडेजा और चेन्नई की फ़ैन की सारी उम्मीद इन दोनों पे ही थी और दोनों ही बैट्समैन काफ़ी संभल के खेल रहे थे। 12 ओवर ख़त्म होते होते चेन्नई को 107 रनों की ज़रूरत थी और धोनी 14 रन पे खेल रहे थे और जडेजा 6 रन पे। दोनों में से किसी एक को बड़ा शॉट खेलना ज़रूरी था और वो किया जडेजा ने। एक चौका लगा दिया नटराजन को, फिर एक सिक्स मार दिया समाद को और धोनी ने रशीद के चौथे ओवर का फिनिश भी एक चौके से किया। रशीद ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की, लेकिन कोई विकेट नहीं मिला। फिर अटैक में आए भुवी और जडेजा ने तीन बैक टू बैक फोर लगा दिए। सत्रह ओवर खत्म होते होते सिक्सटी थ्री रन की ज़रूरत थी। जडेजा ने सिक्स मार के अपनी फिफ्टी तो पूरी कर ली, लेकिन अगले ही बॉल पे वो आउट हो गए नटराजन को। यहाँ अटैक में आए भुवी, लेकिन उनको इंजरी हो गई और वो फील्ड से चले गए। हाँ, दूसरे एंड पे धोनी भी काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे, काफ़ी एग्जॉस्टेड लग रहे थे और काफ़ी तकलीफ में थे, लेकिन फिर भी डटे रहे और एक सिक्स लगा दिया खलील को नाइनटीन ओवर में। चेन्नई को 28 रन की ज़रूरत थी लास्ट ओवर में और समाद ने पहला ही बॉल वाइल्ड डाल दिया और वो फोर को चला गया। चेन्नई के फैंस को अब उम्मीद थी कि शायद जीत जाएंगे, लेकिन चेन्नई आठ रन से मैच हार गया। रिव्यू का देखें तो काफ़ी बेहतरीन बैटिंग की हैदराबाद के टू यंग बैट्समैन ने, प्रियाम और अभिषेक ने। काफ़ी ज़बरदस्त पार्टनरशिप थी दोनों की, जिसकी वजह से हैदराबाद एक टफ सिचुएशन से निकला है। बॉलिंग का देखें तो काफ़ी बेहतरीन बॉलिंग की भुवी और नटराजन ने और काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया उनके स्पिनर्स रशीद और समान ने। बट उनकी एक प्रॉब्लम है, वो है उनके ओपनर्स बेस्ट ऑफ फॉर्म में नहीं है और वार्नर फोर या सिक्स लगा नहीं पा रहे। बात करें चेन्नई की तो brilliant batting by Dhoni and Jadeja, इन दोनों की पार्टनरशिप काफ़ी बढ़िया थी, जिसकी वजह से चेन्नई वापस मैच में आया। बॉलिंग का देखें तो दीपक चहर ने काफ़ी बढ़िया बॉलिंग की और शार्दुल ने काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया और बाकी के बॉलर्स ने भी अच्छा सपोर्ट किया, लेकिन उनकी प्रॉब्लम है उनकी टॉप बैटिंग लाइनअप जो परफॉर्म नहीं कर पा रही है। So Chennai really have to think about the top batting lineup. So दोस्तों, ये था match review and highlights of Chennai Super King versus Sunrisers Hyderabad. Hyderabad ने काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन दिखा के ये मैच जीत लिया और पॉइंट्स टेबल पे जंप कर लिया है फोर्थ प्लेस पे, वही चेन्नई बॉटम प्लेस में है। Guys thank you so much ये वीडियो देखने के लिए और बहुत बहुत शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सपोर्ट कीजिए by subscribing it, because we are going to come up with lot of IPL videos and lot of IPL match reviews. This is Ankit signing off.